बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
बच्चों।
तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी पहले सब्सक्राइब करो और फिर हम आज की कहानी शुरू करेंगे। अगर तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मैं तुम्हारे लिए और नैतिक कहानियाँ कैसे बना सकती हूँ, इसलिए अभी कर दो। क्लिक क्लिक क्लिक। अच्छा चलो आज की कहानी शुरू। कई साल पहले की बात है, एक जंगल में एक बहुत ही सुंदर मोर बसने आया।
शुरू करते हैं।
उसका रंग, उसके पंखों की ब्यूटी और उसकी खूबसूरती को देखकर सभी जानवर उसकी ओर आकर्षित हो जाते थे। वह मोर खुद भी अपने आप पर गर्व करता था, लेकिन उसकी खूबसूरती के बावजूद उसमें एक अजीब सी आदत थी। वह रोज सुबह सुबह उठकर अपनी अपनी ही खूबसूरती की तारीफ करता रहता था। मोर की रोज की रीति यह थी, मैं बेहद खूबसूरत हूँ, मेरे पंख इतने रंगीन हैं कि सभी जंगल के जानवर मेरे सामने झुक जाते हैं। मेरी खूबसूरती को देखकर सब लोग हैरान होते हैं। शुरुआत में सभी जानवर मोर की बातों को ध्यान से सुनते थे, लेकिन धीरे धीरे वे तंग आने लगे। कुछ जानवर मोर की तारीफों से ईर्ष्या महसूस करने लगे और उन्हें उसकी आदत से घृणा होने लगी। एक दिन एक मोर के पूरे झुंड ने एक महान वन्यजीव कौतूहल से पूरी रात जागकर चिरपिंग किया। सब जानवर बहुत उदात्त थे और उनका उद्धारण ने सारे जंगल को आवाज से भर दिया। मोर, जो हमेशा अपनी खूबसूरती की तारीफ करता था, उस दिन भी किसी और की बजाय अपनी खूबसूरती की तारीफ करने के लिए तैयार था। उसने अपने रंगीन पंखों की तारीफ की और कहा, मेरे पंख इतने खूबसूरत हैं कि यह सबसे अद्वितीय हैं। क्या आपने कभी इसके जैसे पंख देखे हैं? एक उदात्त वन्यजीव ने कहा, आपके पंख सचमुच बहुत ही रंगीन हैं, लेकिन आपकी तारीफ करने के बजाय आपको उन पंखों का सही उपयोग करना चाहिए। मोर चौंक गया, क्योंकि यह किसी ने पहले नहीं कहा था। वह उदात्त वन्यजीव के पास गया और पूछा, तुम्हारा मतलब क्या है? वन्यजीव ने व्यक्त किया, तुम्हारी खूबसूरती के साथ साथ तुम्हें अपनी कड़ी मेहनत और उपयोगिता पर भी ध्यान देना चाहिए। तुम्हारे पंखों की रंगीनता का असली मतलब है कि तुम अपने पंखों की सही तरीके से उपयोग करके अपने आसपास के जीवों की मदद कर सकते हो। मोर ने यह समझ लिया कि वन्यजीव सही कह रहे थे। वह अपनी आदत बदल दी और अब वह अपने पंखों का सही तरीके से उपयोग करने लगा। वन्यजीवों के साथ मिलकर मोर अब खुद को अकेला महसूस नहीं करता था। वह अपने पंखों का उपयोग करके जंगल के अन्य जानवरों की मदद करता था। इसके परिणाम स्वरूप मोर ने जंगल में एक सांदर्भिक जीवन बीत गया और वन्य जीवों के बीच उसका मान सम्मान बढ़ा दिया।
वे अब उसकी सलाह की पश्चाताप नहीं करते थे और मोर को अपनी अद्वितीय खूबसूरती पर गर्व था, जो वह अब सही तरह से प्रयोग कर रहा था। एक दिन जब जंगल में बड़ा प्राणी आया और उनसे एक कठिन समस्या का समाधान मांगा, मोर अपने पंखों का प्रयोग करके उसकी मदद करने के लिए तैयार था। वह अपने रंगीन पंखों को फैलते हुए समस्या का समाधान निकालने में मदद करने लगा। जंगल के अन्य जीवों ने इसका सराहना किया और उनके बीच मोर की मौजूदगी का महत्व समझने लगे। मोर ने सीख लिया कि खूबसूरती केवल दिखावा नहीं होता है, बल्कि आपके कार्यों की बदौलत भी आपका मूल्य तय होता है। छालो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।